हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका cookingfond में। मैं हूं Umesh Chauhan. आज की इस रेसिपी में ट्राई करते हैं pancake.
चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले बाउल में डालेंगे मैदा, एक टीस्पून डालेंगे बेकिंग पाउडर, एक teaspoon vanilla powder, two tablespoon डालेंगे इसमें शुगर और एक टीस्पून सॉल्ट। अब इसको मिक्स कर लेंगे और दो टेबलस्पून डालेंगे इसमें बटर। अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। और इसमें आप डालेंगे एक अंडा यानी कि एग, इसको भी मिक्स कर लें। एक कप डालेंगे इसमें दूध और अच्छी तरह से इसको भी मिक्स कर लेंगे। तो कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, ये ऑलमोस्ट अब रेडी हो चुका है। इसको रख देते हैं आप साइड में और लेंगे एक पैन और पैन में ऑयल को इस तरह से ब्रश कर लेंगे और इस तरह से पैन में डाल देंगे। और अब इसको स्पैचुला से टर्न कर लेंगे। तो देख सकते हैं pancake ऑलमोस्ट रेडी है। इसी तरह से बाकी बचा हुआ उसको भी बना लेंगे। सो, दोस्तों आप देख सकते हैं pancake अच्छे से रेडी हो चुका है, बहुत ही सॉफ्ट है और बाकी भी बचा हुआ है उसको भी फटाफट बना लेते हैं। तो गाइज अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। फाइनली pancake अब रेडी हो चुका है। अब इसको प्लेट में डाल देंगे और मैं यहाँ पे हनी और चॉकलेट वाला बनाने वाला हूँ। सो दोस्तों आपको जो भी पसंद है आप बना सकते हैं। वीडियो कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।